नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है PIYUSH RAI और आप देख रहे हैं THE QUESTIONHOUR BHARAT। आज छोटी दिवाली है। आप सबको, पूरे भारतवर्ष को छोटी दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप कल बड़ी दिवाली होगी, लोग पटाखे फोड़ना चाहेंगे, पॉल्यूशन के तहत सरकारों ने बैन लगा के रखा है, कई सरकारों ने, तो कोई नहीं, सुरक्षा को देखते हुए एक लिमिट में बच्चों को छोटे मोटे पटाखे फोड़ने दीजिएगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि बल्क में जानबूझ के लाइए किसी कानून का उल्लंघन करते वक्त, लेकिन ठीक है, लिमिट में सब कुछ अच्छा लगता है। सारा प्रेशर सिर्फ एक दिन के लिए मत झेलिए। इस वीडियो में मैं जो बात करने जा रहा हूँ, जिस मुद्दे पे बात करने जा रहा हूँ, हो सकता है कि ये मेन स्ट्रीम से हटके हो, जो मुख्य धारा चल रही, जो हर बात को हम लोग आ, सिर्फ एक चश्मे से देखने लग गए हैं कि आ, अगर कुछ ऐसा हो रहा है तो उसको love jihad मान के चलें, अगर कुछ ऐसा हो रहा है तो उसको इस्लामिक आतंकवाद मान के चलें। हम लोग जब तक फैक्ट को देख के मान के चल रहे हैं तब तक सब ओके है, और उस पर मैं भी बात करता हूँ। लेकिन अगर कुछ ऐसा नहीं है, जैसे लक्ष्मी पिक्चर में जो दिखाया गया है, उसमें जो हिस्सा गलत है उसको मैं इस वीडियो में गलत साबित करूँगा या उसका अपना एनालिसिस दूंगा। जो हिस्सा सही है उसको भी आपके सामने रखूँगा। अब आपकी समझ पर निर्भर करता है कि आप सही हिस्से को भी जानबूझ के गलत लेते हैं या फिर गलत हिस्से को गलत लेंगे और उसमें भी सही वाले को मिला लेंगे और इन कंक्लूजन पूरी मूवी को ही एक एक एजेंडा मान के चल लेंगे हिंदुओं के खिलाफ या bollywood जिहाद या जो समझना है। तो वीडियो में बने रहिएगा, मेरे पॉइंट सुनिएगा, समझिएगा, सही लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। शेयर इसलिए कहना चाहता हूँ और कमेंट इसलिए कहना चाहता हूँ कि कमेंट करके अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक तो आप बताएंगे कि मेरे वीडियो के एक एक पॉइंट से आप कितना सहमत हैं, और मैं चाहता हूँ कि शेयर इसलिए आप करिए ताकि ये एंगल एक मुख्य धारा से हट के कि सिर्फ बॉयकॉट बॉयकॉट नहीं, ये एंगल समाज में जाए, लोग इस पर बात करें और लॉजिकल डिबेट का हिस्सा बने, ना कि सिर्फ एक आंख बंद करके एक नैरेटिव का हिस्सा बने जो कि कभी सही होता है और कभी गलत भी हो सकता है। और प्लीज़ डिस्क्लेमर, इस वीडियो में मुझे कोई सेकुलर समझने की गलती ना करें क्योंकि उसकी डेफिनेशन वो रही नहीं। इस वीडियो का मुद्दा ये होगा कि मैं पहले तो आपको समरी बताऊंगा कि उस मूवी में शुरुआत से लेकर अंत तक उसकी पूरी स्टोरी लाइन क्या चली, कैसे कैसे क्या क्या हुआ, उसमें आपको कुछ कुछ चीज़ें समझ में आएंगी। उसके बाद जो आपको आपत्तिजनक सीन लगे, जो मुझे भी लगे, मैंने देखी पिक्चर, और कुछ सीन ऐसे थे जिसने एक सोशल मैसेज दिया, ठीक, उस पर बात करेंगे। एक सौहार्द वाली बात कही, एक सामाजिक सौहार्द वाली, एक रियल सेकुलरिज्म वाली बात कही, ठीक है।
तो मूवी की स्टोरी लाइन ऐसी होती है कि सीक्वेंस में मैं जा रहा हूँ, उस सीक्वेंस में नहीं जिस सीक्वेंस में उस पिक्चर ने दिखाया। मूवी की स्टोरी ये कहती है कि एक किन्नर समाज की एक औरत बोलूँ या किन्नर, चलिए किन्नर बोल देता हूँ, एक किन्नर प्राणी का जन्म होता है एक परिवार में, हिंदू परिवार में। वो लोग जैसा समाज में एक धारणा बनी हुई है तो वो लोग उसे अलग समझते हैं और मारपीट के भगा देते हैं। वो जाता है, भूखा रहता है, उसे एक मुस्लिम, या उस वक्त आपको आगे पता चलेगा, उसको एक मुस्लिम व्यक्ति ने खाना खिलाया, शरण दी, क्योंकि उसने एक और ऐसे बच्चे को शरण दी हुई थी और ऐसे ही करके आगे उसको पाल पोस के बड़ा किया। आप सोचेंगे कि ये तो मुस्लिम को हम लोग बहुत अच्छा दिखा रहे हैं जानबूझ के, जिहाद जैसी कुछ चीज़ है। लेकिन अगर उसने किसी भी तरह का जिहाद करना होता, जो कि आज की डेट में रियल लाइफ में चीज़ें ज़्यादातर हो रही हैं, तो उसने उस व्यक्ति को जिसका नाम लक्ष्मण शर्मा था, उसको नया नाम दिया लक्ष्मी शर्मा। उसने कोई सैयद या फिर कोई अंसारी या फिर कोई खान या कोई मोहम्मद नाम नहीं दिया, उसने कन्वर्ट नहीं किया, उसने उठा के टीका लगाया, उसने उसके उस व्यक्तित्व को एक्सेप्ट किया और उसने कहा कि तुम शिव और शक्ति दोनों के रूप हो, अर्धनारेश्वर हो। हमारी सभ्यता में किन्नरों का भी रूप देवी देवताओं ने ऑलरेडी डिफाइन कर दिया है, अर्धनारेश्वर। मतलब कितनी ब्यूटीफुल चीज़ है, मुझे बहुत अच्छा लगा वो देख के। रियलिटी ये नहीं है, सॉरी रियलिटी ये नहीं है, आज की डेट में हमारे यहाँ का मुस्लिम समाज इस तरह से नहीं सोचता है। कई चीज़ें मैं आपको ऐसी बताऊंगा जिसमें आपत्ति तो मुसलमानों को होनी चाहिए। पहली चीज़ होनी चाहिए, मतलब वो व्यक्त करते अगर करते तो आ, पहली चीज़ जैसे कि अगर किसी मुसलमान ने अर्धनारेश्वर रूप का आ, किसी को हवाला दिया है कि आप अर्धनारेश्वर हैं, आपके अंदर शिव और शक्ति दोनों का विराजमान है, आप किन्नर हैं, तो तो उसने इस कॉन्सेप्ट के हिसाब से ये चीज़ एक्सेप्ट की कि शिव भी हैं, शक्ति भी हैं और अर्धनारेश्वर जैसा भी कोई रूप है। लेकिन मुसलमान तो अल्लाह के अलावा किसी को मानते ही नहीं, किसी की एग्जिस्टेंस पे यकीन ही नहीं करते, मूर्ति पूजा पे यकीन नहीं करते, शिव को नहीं मानते, शक्ति को नहीं मानते। तो अर्धनारेश्वर वाला कॉन्सेप्ट मुसलमान ने एक हिंदू को कैसे समझाया? मतलब सुना सुनाया समझा देना एक अलग चीज़ होती है, लेकिन जिस तरीके से पोर्ट्रे किया गया था वो ऐसा लग रहा था कि उसको बिलीव है, मतलब कि आ, वो मानता ही नहीं बल्कि जानता भी है ऐसी कोई शक्ति एग्जिस्ट करती है। तो मुसलमानों की तरफ से इस पर कोई आपत्ति नहीं आई, मेरी जानकारी में तो नहीं आई। अब जानने के बाद शायद आ जाए कि मुसलमान ने एक्सेप्ट किया कि अल्लाह के अलावा भी एक शक्ति है, ठीक, जिसको हम अर्धनारेश्वर भी कहते हैं। तो उसमें उसने उसको शरण दी, पढ़ाया लिखाया, बड़ा किया, उसके उसके किन्नर स्वरूप को एक्सेप्ट किया, उसको फलने फूलने दिया।
कुछ दिन बाद उस लड़की ने, उस किन्नर ने एक अपने जैसी ही एक और लड़की का लड़की को अपने घर में जगह दी और उसको अपनी छोटी बहन बेटी की तरह पाल पोस के बड़ा किया, उसको पढ़ाया लिखाया और उसको इसका भी बनाया कि वो किन्नर समाज के लिए कुछ बड़ा कर सके। वो लोग एक ज़मीन लेते हैं अपने भविष्य के लिए, किन्नरों के भविष्य के लिए। उस ज़मीन पे एक दिखाया जाता है कि किसी अमीर बिल्डर या फिर पैसे वाले किसी गुंडा, किसी बाहुबली का कंट्रोल हो जाता है, वो कब्जा कर लेते हैं। जब वो समझाने जाती है, मारती पीटती गुंडा लोगों को, और जो मेन बॉस आता है उसके सामने जब आती है तो वो लोग छल से इस बात का हवाला देते हो कि किन्नरों से हम गलत नहीं कर सकते, किन्नरों का रोना, किन्नरों का श्राप हमारे लिए हमारी ज़िंदगी बर्बाद कर सकता है। और उस छल में वो लड़की, वो किन्नर इमोशनल हो जाती है और वो लोग उसको मार देते हैं, उसके मुस्लिम स्टेप फादर को मार देते हैं जिन्होंने पाल पोस के बड़ा किया होता है, और तीनों, और जो एक और लड़का होता है जो पागल होता है उसको मार देते हैं, और उन तीनों का शरीर उसी ज़मीन में गाड़ देते हैं जो ज़मीन उन्होंने अपने भविष्य के लिए ली होती है, किन्नर समाज को आगे बढ़ाने के लिए ली होती है, अपने सपने को पूरा करने के लिए ली होती है। लेकिन जो किन्नर, जो लक्ष्मी होती है, जिसकी जो आत्मा होती है, वो भटकती रहती है, वो कहती उसी ज़मीन से जुड़ी रहती है कि मैं बदला लूँगी। फिर अब दूसरी स्टोरी आती है जिसमें एक हिंदू लड़की को मुसलमान लड़के से प्यार हो जाता है, ठीक होता आया है, और शादियां भी हुई हैं। हर शादी पे हम लोगों ने विरोध नहीं किया, हर शादी को love jihad नहीं बताया है, ठीक है। प्यार होता है, परिवार नहीं मानता है, जाहिर से आज की भी सिचुएशन यही है। और सिचु और जो मुस्लिम और हिंदू मैरिज का जो हम कॉन्सिक्वेंस देख रहे हैं, उस वजह से हिंदू मुस्लिम शादी का विरोध जायज़ है, उस रीज़न से जायज़ है। ऐसे जायज़ है या नहीं जायज़ है वो पर्सनल चॉइस है। लेकिन जो हम समाज में देख रहे हैं कि हिंदू मुस्लिम शादी होने पे हर बार हिंदू पक्ष का मर जाना, कट जाना, बर्बाद हो जाना, कन्वर्ट हो जाना, ये सब चीज़ें होती आई हैं। तो इसलिए उस पर्टिकुलर रीज़न से हिंदू मुस्लिम शादी का ना होना जायज़ है, विरोध होना जायज़ है। तो वो लोग कर लेते हैं, विरोध के बाद भाग के शादी कर लेते हैं और ये सोचते हैं कि वो लोग मना मतलब पेरेंट्स को मना लेंगे, बाद में शादी होगी तो पेरेंट्स तो मान ही जाएंगे। ये एक नॉर्मल धारणा होती है। यहाँ तक मुझे कुछ गलत नहीं लगा। अब ये एंगल समाज में फैलाया गया है कुछ ओवर एक्टिविज्म के चक्कर में कि वो एक love jihad था, जस्ट बिकॉज वहाँ एक फैमिली ड्रामा दिखाना था, जस्ट बिकॉज वहाँ पे एक ऐसा ड्रामा क्रिएट करना था। चलो ठीक है, मैं ये भी कह सकता हूँ कि बार बार यहाँ हिंदू मुस्लिम एंगल करने की ज़रूरत ही क्या है bollywood को। bollywood तंग नहीं आ गया ज़रूरत से ज़्यादा सौहार्द बनाने में। आप एक नॉर्मल हिंदू टू हिंदू शादी भी दिखा सकते थे, कास्ट बेस्ड कुछ दिखा सकते थे, कुछ भी दिखा सकते थे। हिंदू मुस्लिम दिखाने की क्या जरूरत थी, नॉर्मल भी दिखा सकते थे। आपको हर जगह हिंदू मुस्लिम घुसेड़ने की जरूरत नहीं है, bollywood नहीं है। लेकिन चलो अगर आपने दिखा भी दिया तो यहाँ पे bollywood ने love jihad नहीं दिखाया मेरे नॉर्मल दर्शकों, अगर आप यहाँ तक पहुँच गए तो। love jihad की डेफिनेशन वो होती, क्योंकि आपको यहाँ देखने को मिलेगा इस पिक्चर में, अगर आपने नहीं देखा तो मैं बता देता हूँ। ये देखने को मिलेगा कि लड़का प्यार से रखता है, खुश रखता है, कन्वर्ट नहीं करता है, लड़की अभी भी हिंदू है, लड़की का नाम भी हिंदू है, ठीक है, और वो लोग घर में आते हैं, साथ में खाना, मतलब सब कुछ सब कुछ ठीक है। लड़का लॉजिकल है, सपोर्टिव है। लेकिन लड़के का एक एंगल ये दिखाते हैं कि वो भूत भगाओ और ऐसे सामाजिक जागो आम आम करके कोई योजना का या ग्रुप का मेंबर होता है जिससे मैं लोगों को जागृत करता है साइंटिफिकली बातें बता के, ना कि पाखंड के। तो एक साधु बाबा को एक्सपोज करता है कि भूत नहीं होते, ठीक है। लेकिन जब आसिफ के अंदर लक्ष्मी का भूत आ जाता है तो उसे भगाने के लिए हिंदू पंडित, साधु, पुजारी अपने हाथ खड़े कर लेते हैं कि ये शक्ति हमारे बस की नहीं है। लेकिन पीर बाबा के पास इतनी शक्ति है, ये मुझे गलत लगा कि आप तुलना बराबर करिए या तो तुलना मत करिए। आप कहते हैं कि पीर बाबा के पास इतनी शक्ति है कि वो लक्ष्मी को भगा सकते हैं, लक्ष्मी को लक्ष्मी को कैद कर सकते हैं। लक्ष्मी को, लक्ष्मी हमारे लिए पूजनीय है, लक्ष्मी को भगा सकते हैं और लक्ष्मी को कैद कर सकते हैं, ठीक। तो ये मुझे आपत्तिजनक लगा। ओके, जो लगा मुझे वो मैं बता रहा हूँ, और जो नहीं लगा और जो नहीं लगना चाहिए था वो आपको बताना चाहता हूँ। और इस चीज़ को, इस नैरेटिव को समझिए, समझने की कोशिश करिए। वीडियो लंबी हो रही है, मुझे कोई दिक्कत नहीं, आप कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे तो शायद हर बात पे फालतू का विरोध नहीं करेंगे और हर बात पे फालतू का सेकुलरिज्म नहीं दिखाएंगे। दोनों चीज़ें जरूरी हैं। तो स्टोरी पे कंटिन्यू करते हैं। तो लक्ष्मी जो कि किन्नर होती है, अपना बदला लेने के लिए आसिफ का शरीर चुनती है किसी ना किसी मिस्टेक के जरिए, है ना। उसका खून आसिफ के शरीर में चला जाता है। अब आप पिक्चर देखेंगे तो पता चलेगा। और आसिफ का शरीर इस्तेमाल करके वो बदला लेती है, ठीक है। एक टाइम आता है जब लक्ष्मी को पीर बाबा आ, निकाल देते हैं और कैद कर देते हैं और आसिफ को तावीज़ देते हैं कि भैया तावीज़ रखो, कुछ होगा ऐसा तो वो तुम्हारे अंदर नहीं आ पाएगी। आसिफ को वो होता है, ह्यूमैनिटी जागती है कि यार गलत हुआ, किन्नर समाज के साथ गलत हुआ, सपने टूट रहे हैं। वो तावीज़ निकाल देता है, लक्ष्मी फ्री हो जाती, लक्ष्मी वापस शरीर में आ जाती है और लक्ष्मी जाके उसको एक माहौल होता है कि किन्नर उस रात को नाचेंगे, पूनम की रात को, और उसके बाद उन लोगों की असली बॉडीज़ को जलाना है, अगर जला दोगे तो मुक्त हो जाओ, मुक्त हो जाएगी वो लक्ष्मी और वापस भूत नहीं बन पाएगी। तो जो विलन होता है वो बॉडी को जलाने लाया होता है, लेकिन उसी वक्त लक्ष्मी आके रोक देती है। अब यहाँ पे मुस्लिम ऑब्जेक्शन ये होना था और हिंदुओं को ये सोचना था कि अगर यहाँ पे कुछ ऐसा दिखाना होता तो आसिफ आसिफ जिसके अंदर लक्ष्मी है, वो भोलेनाथ की, शिव शंकर की धुन पे नाचना, उनके आगे झुकना, उनकी महिमा मंडन करना, है ना, उनको मानना, उनको बिल्कुल उनकी उनकी पूजा करना, ये सब चीज़ें नहीं करवाते वो लोग, है ना। उन्होंने ये भी करवाया, तो यहाँ भी मुस्लिम ऑब्जेक्शन होना चाहिए था। यानी कि ये रियलिटी से परे है। बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक मुसलमान रियलिटी में शिव को नहीं मान सकता क्योंकि कुरान अलाउ नहीं करती।
ठीक, कुरान नहीं कहती कि अल्लाह के अलावा, अल्लाह के रसूल के अलावा कोई और है पूजनीय, कोई और है माननीय, किसी को आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते, कुछ कोई एग्जिस्ट नहीं करता। जो बाकी समय वो तो काफिर हैं और अल्टीमेटली अगर वो कन्वर्ट नहीं होते तो हेल में जाएंगे, हेल फायर में मरेंगे। अगर कन्वर्ट होंगे तो मुसलमान मरेंगे तभी वो जन्नत में जाएंगे। ठीक, ये रियल कॉन्सेप्ट है। और जो रियल कॉन्सेप्ट दिखाया गया वो भजन भी कर रहा है, देवी के भजन भी कर रहा है। खैर वो देवी वाला जो भजन वाला सीक्वेंस था वो पूरा मुझे ऑब्जेक्शनेबल लगा। वो भजन रैप के फॉर्म में गंदा सा बिल्कुल बना दिया था, पता नहीं क्या, वो देखने का मन नहीं कर रहा था, बेकार था वो, उस पर क्वेश्चन होना चाहिए था। खैर तो फिर उसके बाद जब वो बदला ले लेती है, मार देती है, उसके बाद किन्नर समाज उस ज़मीन पर कुछ बना लेता है। फिर जब गुंडे आते हैं तो फिर लक्ष्मी दिखाया जाता है कि लक्ष्मी फिर वापस आ गई है अपने समाज को बचाने के लिए आसिफ के अंदर, और ऐसे पिक्चर ख़त्म हो जाती है। तो मैंने आपको इस पूरी कहानी में बीच बीच में वो हिस्से भी बताए कि कहाँ ऑब्जेक्शनेबल था। love jihad यहाँ नहीं दिखाया गया था। love jihad की दूसरी डेफिनेशन होती है, किसी को रिमाइंड कराना हो तो मैं बताना चाहता हूँ, love jihad की डेफिनेशन ये होती है साहब कि आइडेंटिटी छुपा के प्यार करना, हिंदू बन के प्यार करना। शादी से पहले मुसलमान बनाना कंपलसरी होता है कुरान के हिसाब से कि नॉन मुस्लिम साहब शादी कर ही नहीं सकते। निकाह पढ़ाइए, कलमा पढ़ाइए, मुसलमान बनाइए, फिर शादी करिए, वरना नॉन मुस्लिम से शादी अलाउड ही नहीं है। ठीक, तो ये रील अलग दिखाया गया, रियलिटी में बता रहा हूँ कि love jihad क्या होता है। तो कन्वर्ट नहीं किया रील में, रियलिटी है, कन्वर्ट करना पड़ता है। नाम नहीं बदले, नाम बदला जाता है। love jihad की डेफिनेशन में बता रहा हूँ आपको। तो ना आपसे आइडेंटिटी छुपाई, ना नाम बदला, ना कन्वर्ट किया, और जिहाद यानी कि मार, मतलब कि उस प्रोसेस में अगर लड़की मना कर दे कन्वर्ट होने से, जैसे निकिता तोमर के साथ हुआ, तो आपको मार भी दिया जाता है। ठीक है, ये मैं डेफिनेशन बताऊँ जो आपको ग्राउंड पे देखने को मिल रही है, न्यूज़ में देखने को मिल रही है, हर जगह। जब ये सब पिक्चर में नहीं दिखाया तो आप उसको love jihad कैसे कह सकते हैं? हर चीज़ का फालतू विरोध क्यों करेंगे आप? ठीक, मुझे पता है बहुत लोग इस बात से एग्री करेंगे, मुझे पता है बहुत लोग इस बात से डिसएग्री करेंगे, मुझे पता है बहुत लोग मुझे सेकुलर भी बना सकते हैं, मुझे पता है बहुत सारे मुसलमान भी एग्री डिसएग्री के बीच में मुझे गाली दे के जाएंगे, मुझे उससे कोई आपत्ति नहीं। मुझे जो देख के लगा, मैंने जानबूझ के इसलिए देखा कि कहीं कुछ ऐसा तो नहीं जो ओवर एग्जैजरेट करके माहौल में फैलाया जा रहा है। बस तो जिस पे ध्यान देना था वो मैंने बता दिया, जिस पे ध्यान नहीं देना था वो भी मैंने बता दिया। अब आपकी मर्जी, आपके सेंसेस हैं कि आप क्या। मैंने कोई वीडियो, कोई सीन, कोई क्लिप, कोई ऑडियो कुछ नहीं दिखाया, इसलिए क्योंकि थोड़ी थोड़ी देर में कॉपीराइट क्लेम, स्ट्राइक, ऐड ना आना, कुछ ना होना, तो ये मैं नहीं चाहता था कि वीडियो में कोई रोक टोक लगे। ठीक है, अब आपके ऊपर है। मेरे इस पॉइंट ऑफ व्यू से, लक्ष्मी के honest review से सहमति रखते हैं तो वीडियो को शेयर करिएगा, अपना पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट में बताइएगा, और मेरा काम पसंद आया तो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं, Link डिस्क्रिप्शन में हर चीज़ के लिए है। ठीक है, और इस पिक्चर ने जो एक सोशल मैसेज दिया, यही मैं बताना चाह रहा था कि किन्नर समाज को हमारे समाज में आज की डेट की बात कर रहा हूँ, हमारे देवी देवताओं ने एक रूप दिया हुआ है जो अर्धनारीश्वर का, कि आधा भाग शिव का, शिव है और आधा शक्ति है। तो हम वो भूल जाते हैं किन्नर समाज को देखने से पहले। लेकिन हमारे यहाँ ये मान्यताएं हैं कि किन्नर समाज की अगर हमें बद्दुआ लग गई तो दिक्कत हो जाएगी। हम डर के उसको पैसा दे देते हैं, हम डर के उसको खुश कर देते हैं। अगर हम वही चीज़ आउट ऑफ रिस्पेक्ट करते, सम्मान से करते, तो शायद उन्हें भी अच्छा लगता, शायद उन्हें भी सोसाइटी में अपनापन फील होता और लगता कि हमारे अपनों के बीच हम रह रहे हैं और हमारे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, कुछ नहीं है। तो उनका भी एक कॉन्ट्रीब्यूशन होता है इकोनॉमी में, सोसाइटी में, ग्लोबल डेवलपमेंट में, हर चीज़ में वो रिप्रेजेंट करते। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि उन्हें एक मूवमेंट खड़ा करना पड़ रहा है? ऐसा क्यों नहीं कि हम उन्हें सपोर्ट नहीं दे सकते? सोचने की बात है, सोचिए, सपोर्ट करिए उनका भी, ठीक। इस वीडियो के एंड में मुझे लक्ष्मी या laxmmi bomb के makers, actors, directors, producers, script writer, story writer, जितने भी जो हैं, जो लोग जुड़े हुए हैं, उनसे मेरे कुछ बहुत ही जेन्युइन सवाल हैं। पूरे bollywood से एक सवाल है कि सर आप ये एक बताइए, सवाल नंबर एक, मैंने पिक्चर तो देख ली है, लक्ष्मी के आगे बॉम्ब लगाने की ज़रूरत मुझे पूरी पिक्चर को देखने के बाद भी समझ में नहीं आई। बॉम्ब जैसा क्या था सर? पहली चीज़, कोई टेररिज्म पे बेस तो था नहीं कुछ कि बॉम्ब या बॉम्ब ब्लास्ट हो रहा हो या बॉम्ब से संबंधित कुछ भी हो, कुछ नहीं था। हो सकता है आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी हो कि बॉम्ब लगा देंगे तो कुछ लोग आउट ऑफ क्यूरियोसिटी देखेंगे कि ऐसा क्या है, है ना, कुछ होगा आपका लॉजिक। नंबर दो, भारत की हर पिक्चर में कभी ना कभी आप ये एक ना कोई ना कोई एक ऐसा अटेम्प्ट कर देते हैं किसी ना किसी पिक्चर में कि आपको हर जगह हिंदू मुस्लिम सौहार्द दिखाना होता है। क्यों सर? और रियलिटी से परे दिखाना होता है। ठीक, रियलिटी में क्या हो रहा है आपको बिल्कुल परे दिखाना है, ऐसा क्यों? पिक्चर में एक जगह सीन है कि Akshay kumar एज आसिफ झुकते हैं, कहते हैं कि हम सजदा तभी करते हैं, मतलब अल्लाह को या रसूल के सामने जो भी। आ, तो उन्होंने घुटने पे बैठे सजदा वाली पोजीशन में एक ह्यूमन बीइंग के सामने, ये रियलिटी नहीं है, रियलिटी में मुसलमान एक्सेप्ट नहीं करेगा ये, तो आपने ये चीज़ क्यों दिखाई? इसमें तो मुसलमानों का विरोध होना चाहिए। पिक्चर में एज एन आसिफ, ठीक, आसिफ आ, जो लक्ष्मी का किरदार भी निभाते हैं, जिनके अंदर लक्ष्मी की आत्मा आ जाती है, तो वो शिव के सामने भी झुकते हैं और एज एन आसिफ वो दुर्गा माता की रैप में आरती भी करते हैं। अच्छा, ये भी मुसलमानों को विरोध होना चाहिए क्योंकि उनके लिए वो एग्जिस्टेंस का सवाल है कि, कि अगला एग्जिस्ट ही नहीं करता हमारे लिए, अल्लाह, उनके रसूल, उनके अलावा कोई नहीं। ठीक, रियलिटी, ग्राउंड रियलिटी है। आपको परे दिखाने की ज़रूरत क्या थी? आप बदल सकते हैं, नहीं बदल सकते। नंबर तीन, जो मैंने अर्धनारीश्वर वाली बात की, लक्ष्मण शर्मा को लक्ष्मी बनाया, अर्धनारेश्वर वाली बात बताई, प्रेरित किया, मतलब आपको कॉन्सेप्ट पता है, मतलब आप एग्री करते हैं, मतलब आपको पता है कि वो शक्ति एग्जिस्ट करती है, अर्धनारेश्वर जैसा कोई है। लेकिन मुसलमान इस्लाम एक्सेप्ट नहीं करता कि अल्लाह के अलावा, उनके रसूल के अलावा किसी को भी माना जाए समान लेवल पे। ठीक, इसके परे दिखाने की जरूरत क्या थी? क्या भाग के शादी हिंदू मुस्लिम ही करते हैं? एक बात बात मैं बता रहा हूँ कि फैमिली को उसकी दिक्कत थी कि भाग के शादी करनी पड़ी क्योंकि उनको उसके मुस्लिम होने से प्रॉब्लम थी, और ये दिखाया गया कि हिंदू परिवार ही इतना ऐसा होता, खूसट होता, उसकी प्रॉब्लम है कि उसके मुस्लिम होने पर उसकी प्रॉब्लम है। मतलब कि इसमें आपत्ति दिखाई गई कि आज के दिन में ऑर्थोडॉक्स सोच है कि उस मुस्लिम होने पर, मतलब आप प्रमोट कर रहे हैं हिंदू मुस्लिम मैरिज को, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उस मैरिज का कॉन्सिक्वेंस क्या निकल रहा है आज की डेट में? बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ के घर में कलेश मचा हुआ है सर। नवाजुद्दीन का केस रिसेंट है। क्या ऐसी सिचुएशन नॉर्मल नहीं होती है कि एक माता पिता किसी लड़के को पसंद ना करें, फिर भी लड़की उससे भाग के शादी करे और वो हिंदू भी निकले? ये सिचुएशन होती है ना, आप ये भी दिखा सकते थे। नॉर्मल सिचुएशन भी होती है, रिलीजियस डिफरेंसेस ना होने के बाद भी अगर पेरेंट्स किसी को पसंद ना करें, उसके कई और कारण भी होते हैं, financial background, caste background, attitude background, काम क्या करता है वो वाला, मतलब फैमिली बैकग्राउंड, बहुत चीज़ें होती हैं। लेकिन आपको चुना रिलीजियस बैकग्राउंड, शायद इसीलिए आपने ये दिखाने की कोशिश की कि लक्ष्मी नामक भूत को एक पीर बाबा के निकाल देंगे, लेकिन लक्ष्मी नामक किन्नर के भूत को हमारे साधु पंडित पुजारी कहते हैं कि हमारी क्षमता के बाहर है। वो मैं क्लिप नहीं दिखाना चाहता हूँ क्योंकि कौन क्लेम आ जाए, ठीक। बाकी आप पिक्चर देखेंगे पता चल जाएगा। तो ये है मेरे कुछ सवाल, आप इसका जवाब दे दीजिएगा, है ना। नहीं तो जनता से रिक्वेस्ट करता हूँ कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्लेटफॉर्म पे, फोरम पे जवाब मांगते रहिए उनसे ये सब। और एक आखिरी सवाल, क्या bollywood कभी भी अपने भविष्य में इस्लाम, कुरान या प्रॉफिट मोहम्मद के ऊपर एक ऐसी पिक्चर बनाएगा जिसका शीर्षक ये हो सकता है Muslim bomb, Mohammad bomb, Quran bomb, Islam bomb? हो सकता है। इस्लाम जिहाद, कुरान जिहाद, मुस्लिम जिहाद, किसी भी तरह का love jihad, कुछ भी ऐसा शीर्षक आप दे सकते हैं। बूता है, आप मुझे बताइए, दर्शक भी बताएं, मुसलमान दर्शक बता सकते हैं, हिंदू दर्शक, जिसको भी बताना कमेंट बता सकता है कि क्या bollywood ऐसा कर सकता है। और अगर नहीं तो हमारे ऊपर ही इतना स्पेशल फोकस क्यों साहब, है ना। इतनी कमियां तो नहीं है हमारे अंदर। आज के लिए इतना ही। दिवाली खूब धूमधाम से अच्छे से मनाइए, दिल खोल के मनाइए, कोई कमी मत रखिएगा, ठीक। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, शुभ दीपावली।